Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग जनरल स्टडी में HISTORY के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह है पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में या फिर राजस्थान में। क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, सौराष्ट्र में। रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह सौराष्ट्र गुजरात में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two. Question number two में है, चन्हुदड़ों के उत्खनन का निर्देशन किया था किसने? जे एच मैके ने, सर जॉन मार्शल ने, आर ई एम व्हीलर ने या फिर सर ऑरेल स्टीन ने। क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वह है option A, J H Mackay ने। चन्हुदड़ों के उत्खनन का निर्देशन जे एच मैके ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three में है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? ऑप्शंस हैं सातवां मंडल, आठवां मंडल, नौवां मंडल या फिर दसवां मंडल। क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन सी, नवा मंडल। नवा मंडल जो है वह ऋग्वेद का पूर्णतः सोम को समर्पित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four में है, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दाशराज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? ऑप्शंस हैं गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी या फिर परोशणी नदी। क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी, परोशणी नदी। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दाशराज युद्ध परोशणी नदी, जिसे जिसका अब आधुनिक नाम जो है वो है रावी, रावी नदी, ठीक है, इसके तट पर लड़ा गया था। इस युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद का जो सातवां मंडल है उसमें किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five में है, एशिया माइनर इस, एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई का महत्व इसलिए है कि वहां जो अभिलेख प्राप्त हुए उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख मिलता है। मध्य एशिया व तिब्बत के बीच एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। वेद के मूल ग्रंथ की रचना यही हुई थी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन फाइव का सही आंसर क्या है? क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए, एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई का महत्व इसलिए है क्योंकि वहां जो अभिलेख प्राप्त हुए थे उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख मिलता है। ठीक है, इसलिए ये महत्व है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six में है, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद से प्राप्त होता है?
ऑप्शंस हैं बृहदारण्यक उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में, कठोपनिषद में या फिर केन उपनिषद में। क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, कठोपनिषद में। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचि नचिकेता और यम का जो संवाद है वो कठोपनिषद में कठोपनिषद से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven में है, निम्नांकित में कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? ऑप्शंस हैं भागवत, भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र या फिर उपनिषद। क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, भागवत। भागवत प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है। देखिए क्या इसमें श्रीमद् भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र तथा उपनिषदों को सामूहिक रूप से प्रस्थानत्रयी कहा जाता है और ये वेदांत के तीन प्रमुख स्तंभ होते हैं। इसमें उपनिषदों को श्रुति प्रस्थान, भगवत गीता को उपनिषद जो है उनको श्रुति प्रस्थान, भगवत गीता को स्मृति प्रस्थान और ब्रह्म सूत्रों को न्याय प्रस्थान कहते हैं। तो यानी कि इसमें भागवत का कोई रोल नहीं है, ठीक है, भागवत इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight में है सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई किस युग में हुई है? ऑप्शंस हैं वैदिक युग में, गुप्त युग में, कुषाण युग में या फिर मौर्य युग में। क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए, वैदिक युग में। सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति वैदिक युग में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine में है ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? ऑप्शंस हैं अस्किनी, परुष्णी, कुभा क्रुभ, विपाश, शतुद्री। क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, कुभा क्रुभ। ऋग्वेद में निम्ना ऋग्वेद में कुभा और क्रुभ जो नदियां हैं उनका उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है। Next and last question, question number ten में है आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? ऑप्शंस हैं पॉटजिटर, एसी दास, बीजी तिलक या फिर जैकोबी।
क्वेश्चन टेन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, बीजी तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष लिया था। तो आज की वीडियो यहीं पे ही समाप्त होती है। दोस्तों, इस बात के लिए हम क्षमा चाहते हैं कि हमारा शायद साउंड में थोड़ी सी दिक्कत हुई होगी, क्योंकि हेल्थ ठीक ना होने की वजह से ऐसा हुआ है, तो इसके लिए क्षमा चाहते हैं। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.